Cross cultural research methodological consideration, इसका मतलब ये है कि हमें क्या क्या रिसर्च को कंडक्ट करने में बातों का ख्याल रखना चाहिए, क्या मसाइल पेश आ सकते हैं, किन बातों की प्लानिंग में पहले से हमें वो बातें शामिल करनी चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें हैं। जब हम कल्चर्स के बीच में रिसर्च कर रहे हों तो कुछ बातों को पहले से ध्यान रखना होता है, जिनमें पहली बात तो ये कि आपको फील्ड वर्क से पहले अच्छी तरह तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि आप अपने कल्चर में भी अगर एक से दूसरे इलाके में जाएं तो आपको उस इलाके को समझना पड़ता है। तो जब आप किसी और सोसाइटी या कल्चर का डाटा इकट्ठा कर रहे हैं तो फील्ड वर्क से पहले उसकी तैयारी होनी चाहिए। फिर आपके सैंपल जो है वो मुनासिब हों। कैसे कि आपने किसी मुल्क में किसी कल्चर में सिर्फ अमीर लोग ले लिए हैं, सिर्फ स्टूडेंट ले लिए हैं, सिर्फ वर्किंग क्लास ले ली है, सिर्फ वर्किंग पीपल ले लिए हैं। अब तो आपने किसी क्लास को या किसी एजुकेशन के हिसाब से किसी तबके को बिल्कुल ही निकाल दिया है। अब क्या होगा, जब आपका डाटा कंपेयर होगा तो आप कहेंगे जी पाकिस्तान से हज़ार लोगों का डाटा था तो पाकिस्तान में तो लोग तालीमी निज़ाम को आ, इस तरह के तालीमी निज़ाम को पसंद करते हैं, या 90% लोग जो है पाकिस्तान के वो इंजीनियर बनना चाहते हैं। हो सकता है कि बात दुरुस्त हो, लेकिन आपने जिन हज़ार लोगों को शामिल किया है वो पढ़े लिखे लोग हैं। इस तरह इनकम लेवल या कोई और रवैया, एटीट्यूड जो आप कल्चर के हिसाब से देख रहे हैं, वो अगर आप वो हज़ार का सैंपल यूनिवर्सिटी स्टूडेंट लेंगे तो वो पाकिस्तान की और तस्वीर पेश करेगा। अगर आप वर्किंग क्लास या लो एजुकेशन को शामिल करेंगे तो वो और तस्वीर पेश करेगा। तो इस हिसाब से आप दूसरे मुल्कों पे भी यही हिसाब लगा लें कि आप किसी और मुल्क के साथ जो भी रिसर्च कर रहे हैं, वो यूरोप का है या एशिया का है, तो उनकी सैम्पलिंग जो है वो इम्पॉर्टेंट है कि आप किसको अपने सैंपल में शामिल कर रहे हैं, कहीं वो उसकी कोई यक तरफा या महदूद तस्वीर तो नहीं पेश कर रहा आपका सैंपल। फिर डाटा कलेक्शन की जो अप्रोच है वो जो है वो मुकम्मल होनी चाहिए, एडिक्वेट होनी चाहिए, मौज़ूँ होनी चाहिए, मुनासिब होनी चाहिए। फिर आपकी रिसर्च किसके लिए है, कंज्यूमर कौन है आपकी रिसर्च के, वो भी देखें कि इसका किसको फ़ायदा होगा, कि आप जो क्रॉस कल्चर की चीज़ें देख रहे हैं वो एकेडमिक में फ़ायदा है, बिज़नेस की अंडरस्टैंडिंग में फ़ायदा है। मसलन लोग चीज़ें क्या देख कर ख़रीदते हैं, अपने पैसे किस बुनियाद पे इन्वेस्ट करते हैं। ये रिसर्च इंग्लैंड में हुई लेकिन बहुत सारे कंट्रीज़ के हिसाब से हुई।
तो हो सकता है कि जब हम पाकिस्तान से लें तो हमें पता चलेगा कि हम इन्वेस्टमेंट में कुछ और देख रहे हैं अपनी फैमिली के पैसों की, और इंग्लैंड में लोग कुछ और देख रहे हैं। तो उसका एक फ़ायदा इकोनॉमिक मैनेजमेंट या इन्वेस्टर्स या बिजनेस को होता है। इसी तरह बहुत सी चीज़ों का सोसाइटी या हेल्थ या मेडिसिन में आपके कंज्यूमर्स होंगे जो जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान में मेंटल हेल्थ में क्या हो रहा है, फिज़िकल हेल्थ में, मेडिसिन में क्या हो रहा है, इंग्लैंड में क्या हो रहा है, और उसके हिसाब से आप अपने लिए जॉब्स या बिजनेस को बढ़ाते हैं या तालीमी प्रोग्राम शुरू करते हैं। ये आपके कंज्यूमर है। सोशल और कल्चरल कॉन्टेक्स्ट को देखें कि उसके इर्द गिर्द क्या माहौल है जहाँ से आप डाटा ले रहे हैं, जिस सैंपल को ले रहे हैं, उनका कल्चरल और सोशल जो है सिनेरियो और कॉन्टेक्स्ट है क्या, ताकि उसके मुताबिक आप फिर अपनी रिसर्च को प्लान करें, तभी समझ में आएगा कि इस रिसर्च से कोई फ़ायदा हुआ है। फिर आपके प्रैक्टिकल और मैनेजमेंट के स्किल्स चाहिए होते हैं, आपको एथिकल होना है, यानी अखलाकी तौर पे आपने इस रिसर्च को ऑनेस्टली करना है, और आपको सेंसिटिव भी होना चाहिए किसी और कल्चर के लिए। रिसर्च को डिस्क्राइब करते हुए ऑथर्स को डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन देनी चाहिए, कौन लोग थे, कहाँ रहते थे, उनकी उम्र क्या थी, कितने मर्द कितने औरत, और जो भी उनका इनकम लेवल, उनकी socio economic status, education level, ये इंफॉर्मेशन करनी चाहिए प्रोवाइड, ताकि उसको दूसरे मुल्क के लोग समझ सकें कि इन्होंने अगर इस मुल्क से डेटा लिया तो किसका लिया। फिर इंटरप्रिटेशन करें रिजल्ट्स की, वो वैलिड हो। रिजल्ट्स को अगर जर्नलाइज करना हो तो उसके लिए हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि हमने पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है अपनी स्टडी में पार्टिसिपेंट्स के बारे में, ताकि हमें ये पता चले कि स्टूडेंट्स पे रिसर्च हुई तो क्या बाकी दुनिया के स्टूडेंट्स पे भी ये रिसर्च जो है वो एप्लीकेबल है। और फिर इसके लिए एक फ़ायदा ये होता है कि आप जो अगले होने वाली रिसर्च है उसके लिए आपको एक यूज़फुल इंफॉर्मेशन मिल जाती है। जो डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन है, जैसे एज है, रेस, आपकी नस्ल, आपका biological sex, socio economic status, ये इस सब की जो इंफॉर्मेशन है उनको जब हम डॉक्यूमेंट करते हैं तो उसका मतलब ये नहीं होता कि कोई हरकत या कोई बिहेवियर इसलिए हो रहा है कि वो इंसान मर्द है या औरत है या वो या वो किसी ख़ास नस्ल से ताल्लुक़ रखता है। आम तौर पे हम साइकोलॉजिकल फैक्टर देखते हैं, लेकिन एक चीज़ जो अहम है वो ये कि जो नस्ल है और एथनिसिटी है, आपकी जो एक कौमियत कौम के लेवल पे होती है और कौम के अंदर जो छोटी मुख्तलिफ बरादरियाँ कौमें होती हैं, तो इनको एक्सप्लेनेशन नहीं कहा जा सकता कि क्योंकि ये सदर्न कल्चर के हैं अमेरिका के या अफ्रीका के किसी ख़ास नस्ल के हैं या पाकिस्तान में ये किसी ख़ास नस्ल के हैं या पठान हैं, पंजाबी हैं, बलोची हैं, तो ये इस वजह से ये इनका बिहेवियर है। ये साइकोलॉजी में एक्सेप्ट नहीं किया जाता। आपको उन इंसानों के अंदर उनके अपने वेरिएबल देखने पड़ते हैं, उनके अपने जहन को देखना पड़ता है। लेकिन इससे कम अज़ कम आप रिजल्ट्स को एक समराइज़ करके कॉन्टेक्स्ट में कर सकते हैं कि हमने जो स्टडी की वो रीजन्स ये ये थे, तो उससे समझ आ जाता है कि उस जगह पे उस रीजन में ये ख़ास बिहेवियर क्रॉस कल्चरली नज़र आ रहा है। इसलिए इन वेरिएबल्स की इम्पोर्टेंस है। कुछ ब्रेन इमेजिंग स्टडीज़ जो ब्रेन का स्कैनिंग या मैपिंग करते हैं ना, जैसे एमआरआई वगैरह, वो ये शो करते हैं कि कल्चर और एज इन दोनों से फ़र्क पड़ता है कि जो न्यूरल प्रोसेसिंग न्यूरॉन के लेवल पे ब्रेन में हो रही है उनमें जो डिफरेंस आ रहे हैं वो कल्चर और एज के हिसाब से हैं। ये एक रिसर्च है जिसका हमने हवाला नीचे दिया हुआ है स्मॉल प्रिंट पे। फिर कल्चरल कैटेगरी के हिसाब से आपने डाटा को कैसे इंटरप्रेट करना है। मसलन कुछ कल्चर्स में टेस्ट के बारे में एटीट्यूड भी फ़र्क है। अच्छा, अब ये भी देखें कि लोग एशिया से आए हैं लेकिन वो यू यूएसए में रह रहे हैं, उनको वहाँ के कल्चर का पता चल गया, तो जब वो आपका टेस्ट कर रहे होंगे तो क्या वो अपनी ओरिजिनल एशिया की बैकग्राउंड के हिसाब से कर रहे होंगे या वो जिस नए कल्चर में वो बन चुके हैं। ये एक अहम बात है जिसको सोचना पड़ता है। बिहेवियर बदल जाते हैं। मैं कहीं जाती हूँ किसी और मुल्क में, मैं वहाँ की तरह गाड़ी चलाना, वहाँ की ज़बान बोलना, वहाँ की तरह पैसे निकालना, ख़र्च करना और दुकान में जाके कुछ करना, जो भी चीज़ें हैं बिहेवियर हम वो करने लग जाते हैं, लेकिन जो अंदर के एटीट्यूड हैं वो इतनी जल्दी चेंज नहीं होते। तो एशियंस की एग्जांपल देते हैं कि वो दोनों कल्चर्स के मेंबर रहते हैं, अपने असल कल्चर के भी, चाइना से आए हैं, कोरिया से, जहाँ से भी आए हैं, और लेकिन वो दोनों कल्चर्स में कंफर्टेबल हैं। तो इसलिए हमेशा क्रॉस कल्चरल करते हुए ये ध्यान रखना है कि किस कल्चर की बात हो रही है, जहाँ वो रह रहे हैं, तो क्या वो अभी भी अपने पुराने कल्चर में है या नए कल्चर में।